अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my art channel. और जो इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ इस चैनल को विज़िट ज़रूर कीजिएगा। आज की हमारी वीडियो में हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। उसके लिए हमें वन मीटर कपड़ा चाहिए। मैं ब्लाउज़ के फ्रंट और बैक के कपड़े को अलहदा अलहदा कर चुकी हूँ और ये जो आप देख रहे हैं ये हमारे फ्रंट के ब्लाउज़ के लिए कपड़ा होगा। मेज़र मीटर शुरू करने से पहले मैं आपको स्क्रीन के ऊपर सारे मेज़र मीटर लिखे दिखा रही हूँ। इन सारे मेज़र मीटर को फॉलो करते हुए हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। ये देखें, जो कपड़े का बॉर्डर है उसे मैंने इस तरफ छोड़ दिया जहाँ पर मैं वन इंच का निशान लगा रही हूँ, जो कि बाद में हमारा फोल्ड करके सिलाई में आ जाएगा। और ये हमारे ब्लाउज़ के फ्रंट पार्ट का सेंटर होगा। और इसके बाद हम ब्लाउज़ की लेंथ का मेज़र मीटर करेंगे, जो कि हमने पंद्रह इंच लिया है। पंद्रह इंच पर इस तरह से निशान लगा के हम एक लाइन खींचेंगे। पंद्रह इंच हमने इसलिए लिया है क्योंकि हाफ इंच हमारा शोल्डर से सिलाई में आ जाएगा, मतलब तैयार जो है साढ़े चौदह इंच का ब्लाउज़ हमारा होगा। अब हम यहाँ से पंद्रह से प्लस टू इंच लेंगे, जो कि हम ब्लाउज़ की वेस्ट से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। अब इसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे जो कि सिक्स इंच है, यानी कि तीरा। अब वहाँ पर जो हमने हाफ इंच ज़्यादा लिया था यहाँ से हम उसे निकाल देंगे। अब इसके बाद आर्म होल का निशान लगाएंगे, वो भी सिक्स इंच पर लगाएंगे। निशान लगाने के बाद यहाँ से इस तरह से लाइन खींच लेंगे। यहाँ से भी इस तरह से लंबी लाइन खींच लेंगे, जो कि बाद में हम चेस्ट का निशान लगाएंगे तो उसमें हम इस्तेमाल कर सकते हैं इस लाइन को। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट हमने ली थी चौंतीस इंच। चौंतीस को हम चार में डिवाइड करेंगे तो साढ़े आठ इंच आएगा, तो हम साढ़े आठ इंच का निशान लगाएंगे। अब वेस्ट पर भी हम साढ़े आठ इंच का ही निशान लगाएंगे। वैसे तैयार हमारी वेस्ट छब्बीस इंच है, लेकिन जब हम प्लेट के निशान लगाएंगे तो बाकी हमारी छब्बीस इंच ही रह जाएगी। निशान लगाने के बाद इस तरह से निशान को आपस में मिला लें। अब लाइन लगाने के बाद हम इस तरह से डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे, जो कि मार्जिन के लिए है, हमारा सिलाई में चला जाएगा। अगर आप चाहें तो दो इंच या ढाई इंच भी ले सकते हैं। अब यहाँ से हम सेकंड लाइन भी लगा लेंगे। अब आर्महोल के लिए इस कॉर्नर से हम डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे। कॉर्नर से इस तरह से लाइन खींच लें तो हम गुलाई के अच्छे से शेप दे पाएंगे। गुलाई की शेप देने के बाद हम इस लाइन से हाफ इंच का निशान अंदर की तरफ लगाएंगे और फिर उसकी भी यहाँ से एक दूसरी लाइन खींचेंगे। उसके कॉर्नर से भी एक दूसरी लाइन खींचेंगे जैसे हमने पहले खींची थी, और इस पर भी इस तरह से इतना फासला रख के गुलाई की शेप देंगे।
और ये हमारे ब्लाउज़ के बैक वाले आर्म का निशान होगा और ये हमारे फ्रंट वाले। अब इसके बाद हम प्लेट का निशान लगाएंगे। मैं नाइन इंच पे लगा रही हूँ, लेकिन आप अपना मेज़रमीटर करने के बाद ही निशान लगाइएगा, क्योंकि प्लेट मेज़रमेंट डिफरेंट होते हैं, किसी का ज़्यादा होता है किसी का कम। नाइन इंच का निशान हम शोल्डर की लाइन से काउंट करेंगे। अब उस निशान से इस तरह से लाइन लगा देंगे। अब सेंटर से जो पहले हमने लाइन लगाई थी उस लाइन से हम साढ़े तीन इंच का निशान लगाएंगे। अब उसी निशान से सेंटर की तरफ डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे और उसी निशान से इस तरफ यानी साइड की तरफ हम पौने दो का निशान लगाएंगे। और यहाँ से वेस्ट लाइन के ऊपर भी हम साढ़े तीन इंच का निशान लगाएंगे और इस तरह से इन दो निशानों को आपस में मिला लेंगे। अब इस पॉइंट से इस तरह से हम डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे। अब इन निशान के ऊपर इस तरह से क्रॉस का निशान लगा देंगे। अब यहाँ पर हम इस तरह से इस लाइन से वेस्ट की लाइन की तरफ डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे और इन निशाने के ऊपर इस तरह से टेढ़ी लाइन खींच लेंगे। अब दूसरी तरफ भी यानी कि साइड की तरफ भी हम डेढ़ इंच का ही निशान लगाएंगे और उस पर भी इस तरह से टेढ़ी लाइन खींचेंगे। अब यहाँ पर जो आर्म होल का हमने बेस कॉर्नर बनाया था इस कॉर्नर से इस क्रॉस की तरफ लाइन खींचेंगे। यहाँ पर ये देखो मैं आपको दिखा रही हूँ कि हमने डेढ़ इंच ही लिया था यहाँ से और जो पौने दो इंच है उसका सेंटर था।